Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, यानी कि आप किसी भी क्लास में हो, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो, आपके लिए हमने बना दिए हैं ढेर सारे वीडियो और वो भी 100% फ्री, यानी कि आपका हर एक टॉपिक आप, आपको क्रिस्टल क्लियर मिलेगा, कहीं आपको कोई डाउट नहीं रह जाएगा और वो भी फ्री में, आपको कुछ भी इसके लिए पेमेंट नहीं करना है। उसी तरीके से आज का वीडियो जो हम अपने नन्हे मुन्ने class 4th के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आए हैं वो है हिंदी व्याकरण का टॉपिक है सर्वनाम। ये भी सारे वीडियो की तरह 100% फ्री ही है। तो बहुत ध्यान से हम समझेंगे कि सर्वनाम क्या होता है। जैसा हम सभी संज्ञा समझ चुके हैं तो ये समझ लीजिए कि अगर हमने संज्ञा समझ ली है तो सर्वनाम को भी हम इजीली समझ लेंगे। क्यों? क्योंकि सर्वनाम क्या होते हैं? संज्ञा के स्थान पर किए जाने, प्रयोग किए जाने वाले शब्द। जहां पर हम बार-बार संज्ञा शब्दों को इस्तेमाल नहीं करते उस जगह हम सर्वनाम शब्दों को इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं क्या है। सबसे पहले हमारे पास कुछ सेंटेंस आ रहे हैं जिन्हें हम बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। ध्यान से देखिए क्या दिया है। चित्रों के साथ लिखे वाक्यों को पढ़िए। तो सबसे पहले तो आप चित्र देख लो यहाँ पर, ठीक है, ये चित्र दिख रहा है ना। तो चित्र में क्या लिखा है? मुकेश, मुकेश के दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा है। अब जब हमने ये पढ़ा तो क्या आप बोलोगे मैं और मेरा दोस्त, ऐसे बोलते हो ना, जैसे हम बोलेंगे मैं और मेरा दोस्त पतंग उड़ा रहे हैं। यहाँ पर संज्ञा शब्द को हमने दो बार इस्तेमाल किया, मुकेश मुकेश, तो ये हमें पढ़ने में थोड़ा अटपटा सा लग रहा है। अब इसको फिर से पढ़ते हैं। अब इसी को हमने दोबारा लिखा लेकिन दूसरे तरीके से, मुकेश अपने दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा है, तो ये भी तो हमें सुनने में सही लगा, लेकिन पहला वाला नहीं सही लग रहा था। क्या? मुकेश मुकेश के दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा है, ये अटपटा था, लेकिन दूसरा सही था, मुकेश अपने दोस्त के साथ पतंग उड़ा रहा था। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया है। चित्र देखते हुए चलिएगा। यहाँ पे देखिए डाइनिंग टेबल लगी है, बहुत लजीज लजीज खाना लगा हुआ है। राहुल ने राहुल के दोस्त को राहुल के घर खाने पर बुलाया। अब ऐसे कोई बोलता है? राहुल ने राहुल के दोस्त को राहुल के घर खाने पर बुलाया, ये तो सेंटेंस हमें ठीक नहीं लग रहा है। फिर से पढ़ते हैं, यानी कि फिर अब इसका दूसरा सेंटेंस पढ़ते हैं। राहुल ने अपने दोस्त को अपने घर पर खाने पर बुलाया। अब ये जितने कलर वाक है ना, इनको ध्यान से देखते हुए चलिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट। दिनेश ने दिनेश के स्कूल के मित्र को दिनेश की पुस्तकें दी। क्या है? दिनेश ने दिनेश के स्कूल के मित्र को दिनेश की पुस्तकें दी।
ये तो हमें सेंटेंस ही नहीं समझ में आया किसने किसको क्या दिया। अब आते हैं, दिनेश ने अपने स्कूल के मित्र को अपनी पुस्तकें दी। ये समझ में आया कि दिनेश ने अपनी पुस्तकें अपने फ्रेंड को, स्कूल के फ्रेंड को दे दी हैं, तो ये सही लगा। तो अब यहाँ क्या था, ध्यान से देखिए बच्चों, चित्र के साथ दिए गए दो तरह के वाक्यों को तुमने पढ़ा। हमने दो तरह के वाक्यों को पढ़ा ना। पहले वाक्य पढ़ने पर हमें अटपटे लग रहे हैं क्योंकि एक ही शब्द का प्रयोग बार बार किया गया है। वहां पर संज्ञा शब्दों का इस्तेमाल हमने बार बार किया है। दिनेश दिनेश, मुकेश मुकेश, राहुल राहुल, इन जैसे शब्दों को हमने बार बार इस्तेमाल किया है। जबकि दूसरे वाक्य प्रभावशाली और सार्थक लग रहे हैं। और दूसरे वाक्य में हमने क्या किया, संज्ञा शब्द को एक बार इस्तेमाल किया मगर उसकी जगह पर हमने और शब्दों को इस्तेमाल किया जिससे वो पढ़ने में हमें ज्यादा अच्छे लग रहे थे। क्या तुमने इन दोनों वाक्यों में अंतर को जाना? क्या आप इन वाक्यों के अंतर को समझ पाए कि नहीं? पहले वाक्यों में संज्ञा शब्दों का बार बार प्रयोग होने से वे प्रभावशाली नहीं ही बन पाए। बार बार हमने वहां पे संज्ञा शब्द का इस्तेमाल किया तो क्या हुआ, वो ज्यादा हमको प्रभावशाली, यानी कि ज्यादा हमको समझ में, कहीं कोई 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 वाक्य तो हमें समझ ही में नहीं आ रहा कि कौन क्या कहना और करना चाह रहा है। दूसरे वाक्यों में संज्ञा शब्दों के स्थान पर अपने अपनी शब्दों का प्रयोग किया गया। हमने अपने और अपने शब्दों का इस्तेमाल किया ना। जैसे क्या हुआ, राहुल ने अपने दोस्त को अपने घर पे खाने पर बुलाया, तो यहाँ पर हमने राहुल, राहुल के दोस्त ने राहुल को, राहुल के घर बुलाया, तो वहां पे राहुल की जगह हमने अपने अपने शब्द का इस्तेमाल किया। तो इससे क्या हुआ कि वहां पर कुछ शब्दों के चेंज करने से वाक्य बहुत अच्छी तरीके से बन गए थे। संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग होने वाले ये शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। अब बार बार हम संज्ञा शब्दों का इस्तेमाल करेंगे तो वाक्य ज्यादा अच्छे नहीं लगते, हमें पढ़ने में ही अटपटे लगते हैं। तब हम क्या करते हैं, बार बार संज्ञा शब्द का इस्तेमाल ना करके हम वाक्य के शुरू में संज्ञा शब्द का इस्तेमाल कर लेते हैं। फिर उसके बाद जब वो शब्द रिपीट करने की नौबत आती है तब वहां पर हम सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तो जो शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं, सर्वनाम। तो अब आपको ये समझ में आ गया क्या, जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर होता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। यानी कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। तो सर्वनाम क्या होता है ये आपको क्लियर हो गया। हम बार बार संज्ञा शब्दों के इस्तेमाल से बचने के लिए जिन शब्दों को इस्तेमाल कर रहे हैं वो सर्वनाम है। अब क्या है, मैं, वह, वे, तुम, आप, हम, हमारा, यह आदि सर्वनाम के उदाहरण हैं। हम इन सभी शब्दों को इस्तेमाल कैसे करते हैं देखिए। अब जैसे हम बोलते हैं मेरा नाम रूपाली है, ठीक है, हम आप सभी जानते हैं, आप सबका नाम भी जो है आप वो अच्छी तरह जानते हैं। तो जैसे हम बोलेंगे रूपाली को पुस्तक दे दो, तो हम अपना नाम लेके तो नहीं बोलेंगे, तो क्या बोलेंगे, मुझे पुस्तक दे दो।
तो हमने क्या किया, रूपाली का यानी संज्ञा जो शब्द था उसकी जगह हमने क्या इस्तेमाल किया, मुझको। तो जो मुझको शब्द हुआ वो क्या हुआ, सर्वनाम हुआ। अब यहाँ पर क्या होगा, रूपाली के पेट में दर्द हो रहा है, तो ये सेंटेंस आपको अटपटा नहीं लगा सुनने में, तो हम क्या बोलेंगे, मुझे पेट में दर्द हो रहा है। अब जैसे आपको होता है मम्मी मुझे नहीं पढ़ना है, तो आप क्या बोलते हो, मम्मी राहुल को नहीं पढ़ना है, मम्मा रोहन को नहीं पढ़ना है, मम्मा सुनीता को नहीं पढ़ना है। आप ऐसे तो नहीं बोलते, आप सीधे बोलते हो मम्मा मुझे नहीं पढ़ना है, सिंपल ही बोलते हो। तो आप तो डेली यूज में बहुत सारे संज्ञा और सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल करते हो, ठीक है ना, इतने सारे, इतने ढेर सारे जिनको तो आप कभी सोच भी नहीं सकते। तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ कि जब हम डेली आप कुछ भी मम्मी से बोलो, टीचर से बोलो, फ्रेंड से बोलो, यहाँ तक कि अपने आप से में भी सोचो, तो आप ढेर सारे सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। तो अब कोशिश करना ये वीडियो देखने के बाद आप मम्मा से बात करो, पापा से, दीदी से, भैया से, दादी से, दादी से या अपने फ्रेंड से, किसी से भी बात करो। स्टार्टिंग के पांच वाक्यों, जब भी जो भी आप फाइव सेंटेंस बोलोगे उसमें सर्वनाम शब्दों को खोजने की कोशिश करना, तो देखना फटाफट आपको समझ में आ जाएगा कि सर्वनाम क्या होता है, ठीक है। तो क्या दिया है, सभी प्रकार की संज्ञाओं के लिए एक ही तरह के सर्वनाम का प्रयोग होने के कारण सर्वनाम को सबका नाम कहा जाता है। अब यहाँ पे समझिए, मम्मा हो, पापा हो, आप हो, सब इसके लिए हम क्या करते हैं, अक्सर एक ही सर्वनाम शब्द का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, सबका नाम। कैसे करते हैं अब ये देखिए, यहाँ पर क्या है, मैं पिताजी, अब ये मैं किसके लिए इस्तेमाल हुआ है, पिताजी के लिए। किसके लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं, पिताजी के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहां पर क्या आया, पिताजी के लिए आया। आज दफ्तर से जल्दी आऊंगा। अब यहां पर दूसरा हुआ मुझे, मुझे किसने बोला, मुझे भी आज देर हो जाएगी। फिर क्या है, चलने से पहले तुम यानी कि माताजी, तुम कौन है, माताजी, मुझे यानी कि पिताजी, फोन करना, मैं यानी कि माताजी याद रखूंगी। तो अब यहां पर आपने कुछ चीजें ध्यान दी, देखो क्या है, यहां पर हमने मैं पिताजी के लिए भी इस्तेमाल किया और माताजी के लिए भी इस्तेमाल किया। ध्यान दिया आपने, मैं हमने पिताजी के लिए भी इस्तेमाल किया है और माताजी के लिए भी किया है। फिर आप यहां पर आइए, यहां पर आपने देखा मुझे पिताजी के लिए भी इस्तेमाल हुआ है और माताजी के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। तो यानी कि स्त्रीलिंग हो या पुल्लिंग हो, इन सभी के लिए हम एक ही जैसे सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल अक्सर करते हैं, हमेशा नहीं बोलतेंगे।
तुम, अब इसमें यहाँ पर जैसे हम लड़कों को तुम्हारा बोलते हैं, लड़कियों के लिए हम तुम्हारी बोलेंगे, वो अलग चीज हो जाएगी, लेकिन मोस्टली जो है हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो क्लियर हो गया आपको समझने का मतलब। यहाँ पर सभी प्रकार की संज्ञाओं के लिए एक ही तरह के सर्वनाम का प्रयोग होता है। अब ये मैं, मैं अपने लिए भी लगा सकती हूँ, आप अपने लिए भी लगा सकते हैं, ठीक है, आपके टीचर भी अपने लिए लगा सकते हैं, आपके फ्रेंड्स भी अपने लिए लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं शब्द खाली माता पिताजी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, उनके बच्चे के लिए भी इस्तेमाल होगा, उसके अगर वो अपने लिए कुछ बोलेंगे तो उनके लिए भी इस्तेमाल होगा, अगर टीचर कुछ बोल रहे हैं तो उनके लिए भी मैं इस्तेमाल होगा, मैं बोलूंगी तो मेरे लिए भी मैं, मैंने भी बोला ना मैं आपको सिखा रही हूँ, तो मैंने भी अपने लिए मैं इस्तेमाल किया ना। तो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ माता जी के लिए इस्तेमाल होगा या सिर्फ पिताजी के लिए इस्तेमाल होगा, मैं शब्द जो है सभी लोगों के लिए इस्तेमाल हो सकता है। उसी तरह तुम, जैसे हम बोलेंगे हम आपके लिए बोलेंगे, तुम आज अच्छे से पढ़ाई करना, ठीक है। फिर उसके बाद तुम अपने फ्रेंड्स को बोलोगे पता है तुम आज अच्छे से पढ़ाई कर लोगे तो हम लोग शाम को ज़्यादा देर खेलेंगे, तो आपने अपने फ्रेंड के लिए भी तुम इस्तेमाल किया। तो यहाँ पर तुम कई हो, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं तुम माता जी के लिए इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन यहाँ तुम औरों के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, कोई भी किसी के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सबका नाम। सर्वनाम क्या बोलते हैं, सबका नाम। ऊपर दिए गए उदाहरण में तुमने देखा मैं तथा मुझे सर्वनाम का प्रयोग पिताजी और माताजी दोनों के लिए हुआ, अर्थात पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए समान रूप से प्रयोग हुआ है। तो ये क्लियर हो गया आपको कि ये समान रूप से इस्तेमाल होता है। चलिए आगे क्या आते हैं, ध्यान दीजिए, वचन के कारण सर्वनाम शब्दों के रूप परिवर्तन आते हैं। देखिए लिंग के हिसाब से परिवर्तन नहीं आया, लेकिन वचन के हिसाब से इनमें परिवर्तन आएगा। जैसे अभी हम हमने क्या बोला, वह का वे हो जाता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। कैसे देखिए, मैं, मैं के लिए हम क्या लगाएंगे, मैं अकेली हूं तो मैं लगाएंगे। फिर हम क्या बोलते हैं, मैं आज पढ़ूंगी तो मैंने लगाया। अब हम क्या बोलेंगे, हम सब पढ़ेंगे, यानी आप भी पढ़ोगे मैं भी पढ़ूंगी, तब हम क्या लगाएंगे, हम सब पढ़ेंगे। तो एक वचन के लिए मैं लगाते हैं और बहुवचन के लिए हम क्या लगाते हैं, हम लगाते हैं। अब मैं यहां पर बोलूंगी मेरा मन आज पढ़ाई में नहीं लग रहा, तो सिर्फ मेरा होगा। अगर मेरा भी नहीं लगेगा, आपका भी नहीं लगेगा, तब हम क्या बोलेंगे, हमारा मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, तब हम क्या बोलेंगे, हमारा। तब क्यों सिर्फ मैं थी तो एक वचन में थी, आप भी शामिल हो गए उसमें, तो क्या हो गया, हमारा हो गया। फिर आते हैं मुझे, खाली मैं होंगी तो मुझे बोलेंगे, हम सब होंगे तो क्या बोलेंगे, हमें। उसका एक वचन में आएगा, उनका बहुवचन में आएगा, तू एक वचन में आएगा, तुम बहुवचन में भी आ सकता, तुम एक वचन में भी आएगा और बहुवचन में भी आएगा। तेरा एक में आएगा, तुम्हारा, तुम्हारा किसमें आता है, बहुवचन में।
यह एक वचन में आएगा, ये बहुवचन में आएगा। तुझे क्या आएगा? एक वचन में। तुम्हें, तुम्हें मतलब बहुत सारे लोग आ जाएंगे, तो उस जगह वो क्या हो जाएगा? बहुवचन में। इसने, इसने किसमें आया हमारा? एक वचन में। इन्होंने, इन्होंने किसमें आया? बहुत सारे लोगों ने आया। जैसे हम बोलेंगे इसने मुझे आज बहुत तंग किया, है ना। स्कूल में अगर टीचर होती है, टीचर को कोई बच्चा परेशान करता है तो बोलते हैं आज इसने मुझे बहुत तंग किया। अगर आप सब तंग करते हो तो मैम क्या बोलती है? इन्होंने या इन सब ने मुझे बहुत परेशान किया, ऐसे बोलती है ना, इन्होंने मुझे आज बहुत ज्यादा तंग किया है। तब क्या होता है, एक बच्चे से सारे बच्चे शामिल हो जाते हैं, तब वो बहुवचन में आ जाता है। वह, वह क्या होगा? जैसे आप बोलोगे वह पुस्तक मेरी है, एक पुस्तक रखी थी तो आपने बोल दिया वह पुस्तक मेरी है। अगर वहां पे पूरा बंच ऑफ बुक्स रखा होगा तो आप क्या बोलोगे? वे पुस्तकें मेरी हैं। एक के लिए हम वह इस्तेमाल करते हैं और बहुवचन के लिए हम वे इस्तेमाल करते हैं। फिर आते हैं इसका। इसका मतलब जैसे हम बोलेंगे इसका, इसका मन आज पढ़ाई में नहीं लग रहा है, तो हम ऐसे बोलेंगे। अगर बहुत सारे सारे स्टूडेंट्स का मन नहीं लग रहा तो बोलेंगे आज इनका मन पढ़ाई में लग ही नहीं रहा है, हम ऐसे बोलते हैं ना। फिर आते हैं उसने एक वचन में आएगा, उन्होंने बहुवचन में आएगा। तो ऊपर दिए गए उदाहरणों से तुम यह समझ गए होंगे कि लिंग के आधार पर सर्वनाम में रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता, जबकि वचन के आधार पर रूप बदल जाता है। तो अब आपको ये समझ में आ गया कि जब स्त्रीलिंग या पुल्लिंग हो तो सर्वनाम में परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन वचन के हिसाब से परिवर्तन होता है। ये क्लियर हो गया। चलिए आगे आते हैं। आइए सर्वनाम के भिन्न भिन्न प्रयोगों को जानें। अब सर्वनाम के इन प्रयोगों को हमें समझना है। कैसे देखिए, बोलने वाले के लिए, जैसे मैं हूं, मैं कौन हूं? बोलने वाले के लिए। तो यहां पर दिया है ना अपने लिए, बोलने वाला कौन है? मैं हूं। तो मैं अपने लिए क्या बोलूंगी? के लिए शब्द कौन सा इस्तेमाल करूंगी? मैं, मेरा, मुझे, मैंने, हम, हमारा। ठीक है। तो जैसे एक वचन में होगा मैं पत्र लिख रहा हूं, एक वचन में हमने क्या लिखा? मैं पत्र लिख रहा हूं। अब वही क्या होगा? मुझे एक पुस्तक चाहिए। ठीक है। अब यहां पर आप देख रहे हैं मैंने अपने लिए इस्तेमाल किया, लेकिन वाक्य के अनुसार सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। मैं भी बोल सकती हूँ, मुझे भी बोल सकती हूँ, मेरा आ, क्या कहते हैं, मेरा बैग मुझे दे दो, तो यहाँ पर मेरा इस्तेमाल किया मैंने। फिर मैंने आज बहुत सारा काम किया, ये भी मैंने अपने लिए इस्तेमाल भी किया। हम आज विद्यालय जा रहे हैं, हमारा काम पूरा हो गया है। तो यहाँ पर हमने दिखाया कि मैं बोलने वालों के लिए कितने तरीके से सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब आगे आते हैं, सुनने वाले के लिए। अभी तो मैं थी, अब कौन हो? आप सुनने वाले हो, ठीक है। तो सुनने वाले के लिए हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं? तू, तुम, तुझे, तुम्हारा, तुमको और आप। तो इसको हम वाक्य में कैसे से, तुम कब आए, हम बोलते हैं ना सामने, जैसे आपके सामने कोई आता तो आप क्या बोलते हो दूसरे के लिए, तुम कब आए। हम्म, तो उसी तरह तुम्हारा नाम क्या है, दूसरे से हम पूछते हैं ना, तुम्हारा नाम क्या है, तुझे क्या हुआ है, फिर क्या है, तुमको क्या चाहिए, फिर आप कहाँ जा रहे हैं। तो इस तरीके से जो सुन रहा है उसके लिए इन शब्दों का हम ऐसे इस्तेमाल करते हैं। फिर आते हैं अन्य या तीसरे व्यक्ति के लिए। जैसे हम दोनों आपस में बात कर रहे हैं मगर हम किसी थर्ड पर्सन के लिए बात कर रहे हैं, तो उस थर्ड पर्सन के लिए हम किन शब्दों का इस्तेमाल करेंगे? वह, वे, उसे, उनका, उन्होंने, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम और आप बात कर रहे हैं और हम दोनों के सामने एक किताब रखी है, तो हम क्या बोलेंगे? वह पुस्तक मेरी है। बहुत सारी पुस्तकें हैं तो हम क्या बोलेंगे? वे पुस्तकें मेरी हैं। हम ऐसे बोलते हैं ना। तो हम दोनों बात कर रहे हैं, मैं बोल रही हूँ, आप सुन रहे हो, लेकिन हम किसी तीसरी चीज के लिए बात कर रहे हैं या तीसरे पर्सन के लिए बात कर रहे हैं। तो यहाँ क्या होगा? वह बाजार जा रहा है, हमने दूसरे के लिए बोला, हम दोनों बात कर रहे हैं, तीसरे के लिए बोल रहे हैं वह बाजार जा रहा है। उन्होंने खाना खा लिया, किसी थर्ड पर्सन के लिए हम बोलेंगे नहीं उन्होंने खाना खा लिया। जैसे आप आए, आप मैरिज में होते हो ना, मैरिज पार्टी में या कहीं भी पार्टी में, आप मम्मा के पास में आए, मम्मा ने पूछा पापा ने खाना खा लिया, तो आप, आप बा, मम्मा बात कर रही है और आप बात कर रहे हो, तो थर्ड पर्सन कौन है? पापा है। तो आप क्या बोलोगे? नहीं पापा उन्होंने खाना खा लिया है, आप ऐसे बोलोगे। पापा ने मम्मी ने पूछा पापा ने खाना खा लिया, तो आप क्या बोलोगे? नहीं उन्होंने खाना खा लिया है, सिंपल। तो यहाँ पर हम थर्ड पर्सन के लिए बात कर रहे थे। अब आते हैं निश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए। जहां पर कोई चीज निश्चित रूप से है उस जगह अगर हम सर्वनाम का इस्तेमाल करेंगे तो कौन-कौन से शब्द होंगे? यह, वह, वे, उनका, उसका, यही, वही। जहां पर पर्टिकुलर मुझे पता है कि यह मेरी ही है, जैसे है वह कल आएगा, तो वह कल आएगा ये हम निश्चित रूप से हैं कि वह कौन है। उसका नाम रवि है। अब कोई लड़का वहां पे खड़ा है तो हम बोल देंगे नहीं उसका नाम क्या है, रवि है। यहाँ पर हम निश्चित तौर से कंफर्म है कि उसका नाम रवि है। जहां पर हम कंफर्म होते हैं उसके लिए हम निश्चित शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। अब आते हैं अनिश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए, जहां पर हमें नहीं पता कि वो कौन है या क्वांटिटी में कोई चीज़ कितनी है। जैसे हम बोले कोई, कुछ, किसी। अब दरवाजे पे बेल बजती है, दरवाजे पर कोई आया, आप जाते हो तो आप नहीं पहचानते, तो वहां पर एक व्यक्ति खड़ा है, आप ये जानते हो, लेकिन निश्चित आपको पता ही नहीं कौन है, तो आप क्या है, अनिश्चित हो, आपको नहीं पता है, वहां पे डाउट में हूँ। तो उस समय आप मम्मी से क्या बोलते हो, मम्मी दरवाजे पर कोई आया है, है ना, क्योंकि आपको पता नहीं है कि वो कौन है। फिर आता है देखो सामने कुछ रखा है। अब क्या है, आप मम्मा पापा सब लोग बैठे हुए हो, लेकिन टेबल पे एकदम से आपको दिखा कि क्या है, आपको समझ में नहीं आ रहा, तो आप मम्मा से क्या बोलते हो, मम्मी देखो ना टेबल पे कुछ रखा हुआ है, तो आप सीधे बोलते हो ना, क्योंकि आपको पता ही नहीं है, तो आप क्या अनिश्चित हो, डाउट में हो, तो उस समय आप क्या कुछ, कोई या किसी जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। अब क्या है, दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हम क्या करते हैं, कभी-कभी दो वाक्यों को जोड़ने के लिए भी कुछ शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे जो, जैसा, वैसा। कैसे करते हैं, जो चाहोगे सो पाओगे, जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो यहाँ पर हमने क्या, दो वाक्यों को जोड़ने के लिए भी हम सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। जैसा तुमने किया है वैसे तुम्हें फल मिलेगा। मान लीजिए तुमने किसी को मारा, उल्टा उसने तुमको मारा, तुमने घर में आके मम्मी से शिकायत किया, मम्मी ने बोली जैसा तुमने किया वैसा तुमको मिला, है ना। तो यहाँ पर दो शब्दों को जोड़ने के लिए भी हम सर्वनाम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। जैसा पढ़ोगे वैसे नंबर आएंगे। हाँ, फिर नेक्स्ट आते हैं प्रश्न पूछने के लिए, हम क्वेश्चन करने के लिए भी कुछ शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, वो भी सर्वनाम शब्द होते हैं। जैसे कौन, क्या, दरवाजे पर कौन है, दूध में क्या मिला है। तो जहां पर हम क्वेश्चन वाले शब्द इस्तेमाल करते हैं वो हमारे क्या हो जाते हैं, सर्वनाम शब्द होते हैं। अब आते हैं हम सर्वनाम के भेद पे। तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं। कितने होते हैं? सिक्स पार्ट्स होते हैं। ये सिक्स पार्ट कौन कौन से हैं? पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। ठीक है, तो इन छह के नाम आपको याद करने पड़ेंगे, ये याद रखिए। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक और निजवाचक, ये छह ना जो हैं नाम आपको याद करने पड़ेंगे, ये सर्वनाम के भेद होते हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखो क्या है, पहला हमारा है पुरुषवाचक सर्वनाम। पहला क्या है? पुरुषवाचक सर्वनाम। इसको ध्यान से देखिए। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग बोलने वाले, सुनने वाले और अन्य व्यक्तियों के लिए होता है उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे अभी हमने आपको समझाया था, मैं बोलने वाली, आप सुनने वाले और किसी तीसरे पर्सन के लिए हम बात करें तो वो क्या होता है, थर्ड पर, थर्ड पार्ट, उसको हम बोलते हैं अन्य पुरुष। तो यहाँ पर क्या होता है, पहला जैसे मैं हूं, मैं बोल रही हूं तो मैं कौन हूं, उत्तम पुरुष हूं। आप सुन रहे हैं तो आप मध्यम पुरुष हैं, और तीसरा जिसके लिए हम बात कर रहे हैं वो अन्य पुरुष है। जैसे आप, हमने अभी बताया था ना, हम लोग पार्टी में जाते हैं तो पार्टी में जैसे आप और मम्मा है, मम्मा खाना खा रही हैं, आप मम्मा के पास गए तो मम्मा क्या बोलती हैं, क्या पापा ने खाना खा लिया? तो आप बोलते हो हाँ उन्होंने खाना खा लिया। तो क्या है, मम्मा बोलने वाली है, आप सुनने वाले हो और पापा जो है वो थर्ड पर्सन है। तो मम्मा कौन हो गई, उत्तम पुरुष, यानी कि मैं। यहाँ पर क्या है, बोलने वाला मैं इस्तेमाल करता है, सुनने वाला तुम इस्तेमाल करता है, और जिस थर्ड पर्सन यानी कि पापा के लिए बात कर रहे हैं वह हो जाते हैं वह। तो पापा का हो गया थर्ड, तो आपने उनके लिए क्या इस्तेमाल किया था, उन्होंने, तो उन्होंने शब्द भी हमारा अन्य पुरुष में आएगा। ठीक है, तो पुरुषवाचक सर्वनाम में तीन चीजें, तीन लोग होते हैं, मैं, तुम और वह, मैं, तुम और वह, थर्ड पर्सन वह में आता है। अब इससे कुछ उदाहरण देखिए। मैं दिल्ली में रहता हूं, मैंने अपने लिए बोला मैं दिल्ली में रहता हूं। तुम यहाँ आकर बैठ जाओ, मैंने तुमसे बोला क्या, तुम यहाँ आकर बैठ जाओ। तो मैं शब्द क्या हो गया, उत्तम पुरुष में आ गया। तुम क्या हो गया, ये मध्यम पुरुष में आ गया। वह पढ़ाई में बहुत तेज है, तो हमने तीसरे पर्सन के लिए बात कर रहे हैं, तो क्या होगा, वह हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड पर्सन की, वो पढ़ाई में बहुत तेज है। तो यहां पर ये तीन तरीके के होते हैं। अन्य शब्द मेरा, तुम्हारा, आपका, हम, तुम्हें, मैं आदि, तो इस तरह के शब्दों का भी हम इस्तेमाल जो है पुरुषवाचक सर्वनाम में करते हैं। तो पुरुषवाचक सर्वनाम हम नॉर्मल जो बातें करते हैं उनमें हमारे पुरुषवाचक सर्वनाम आते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम, जहां हम कंफर्म हों वो निश्चय में होता है, हम पक्का पक्का पता है कि ये चीजें हैं। तो क्या दिया है यहाँ पे, जिन सर्वनाम शब्दों में किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में पता चले वह उन्हें, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। यानी कि कुछ ऐसे शब्द जिनसे पता चले कि निश्चित है कि ये क्या चीज है। जैसे यहाँ पर दिया, जैसे यह, इसकी, ये आदि, तो ये हमारे होते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम। कैसे समझेंगे, यह मेरी किताब है, तो अब यहाँ पर देखोगे यह, यह मेरी किताब है, तो वो ये पक्का है कि ये किताब मेरी है, ठीक है। तो यहां पर हम जहां पर कंफर्म हूं वहां पर हम क्या लगाते हैं, निश्चयवाचक सर्वनाम। तो यहां पर यह शब्द जो है हमारा क्या हो जाएगा, ये निश्चयवाचक सर्वनाम है। अब इसके बाद आते हैं अनिश्चयवाचक सर्वनाम, जहां पर हमें कंफर्म नहीं है। जैसे हमने बोला था कि दरवाजे पे कोई आया है, तो हमें पता ही नहीं है कि कौन है भाई, तो हमको हम डाउट में थे तो हमने बोल दिया कि हमें नहीं पता कौन है, तो वो क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे दिया, जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में पता ना चले उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। सिंपल समझो, जहां पे हमें डाउट है कि हम हमें नहीं कंफर्म है कि ये कौन है, हम नहीं जानते हैं, तो उस जगह हम अनिश्चयवाचक लगाते हैं। जैसे मेज पे कुछ पड़ा है, तुम मुझे कुछ दे दो, हम्म दरवाजे पे कोई आया है, तो यहाँ पर जैसे क्या है, क्या है बेट, उदाहरण है, बेटा देखो बाहर कोई आया है, दरवाजा खोलो। तो अब मम्मा अंदर है और आपसे बोल रही है बेटा बेल बजी है, देखो कोई बाहर आया है, तो मम्मा को नहीं पता है कि कौन है, तो वो आपसे यहीं से बैठे बैठे कह रही हैं। तो तब वो क्या है, उनको डाउट है, उनको पता ही नहीं है, तो उन्होंने क्या इस्तेमाल करा, दरवाजे पर कोई आया है, तो कोई शब्द हमारा क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम।
नेक्स्ट आते हैं प्रश्नवाचक सर्वनाम। अब प्रश्नवाचक सर्वनाम क्या होता है? जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उन्हें हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जिन शब्दों को हम क्वेश्चन के रूप में बोलते हैं, जैसे तुम्हारा क्या नाम है, तो क्या शब्द क्या हो गया, क्या हो गया, सर्वनाम हो गया। उसी तरीके से तुम क्या लाए हो, तुम कौन हो, तो यहाँ पर हम क्वेश्चन कर रहे हैं, सिंपल वो शब्द कौन, क्या, किसी, ये सब हमारे क्या हो जाते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम हो जाते हैं। जैसे दिया है, जैसे कौन, किसे, क्या आदि। तो क्या उदाहरण के तौर पर तुम खाने में क्या खाओगे, तो यहाँ क्या शब्द हमारा क्या हो गया, ये प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। नेक्स्ट है हमारा नंबर फाइव, संबंधवाचक सर्वनाम। क्या दिया है, संबंधवाचक। अब संबंध इसका पता ही है, मतलब जहां पे रिलेशन स्थापित किया जाता है। जैसे आप देख रहे हो, जिन सर्वनाम शब्दों से वाक्य में संबंध पता चलता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। यहाँ पर हमेशा पेयर में आपके सामने सर्वनाम आएंगे, एक नहीं आएगा, हमेशा दो दो सर्वनाम आएंगे। जैसा, वैसा, जो, जैसा, हाँ, वह, यह, इस तरीके से। जैसे यहाँ दिया है जै, किसे, उसे, जो, सो, जिसका, उसका। तो यहाँ पर उदाहरण दिया है, जो मेहनत करेगा उसको सफलता मिलेगी। तो यहाँ पर जो और उसको, ये दोनों ही हमारे क्या हो जाएंगे, संबंधवाचक। ठीक है, जैसा तुम करोगे वैसा तुम्हें मिलेगा। यह, यह मेरा है वह तुम्हारा है, यह मेरा है वह तुम्हारा है। तो इस तरीके से हमारा क्या हो जाता है, जब पेड़ में हूं तो, और साथ में याद रखिए दो सेंटेंस होंगे, दोनों को आपस में जोड़ने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब हमारा आखिरी सर्वनाम आता है, कौन सा है, निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम में बहुत डाउट रहता है, इसको इजी वे से हम समझेंगे आज। क्या दिया है, जिस सर्वनाम शब्दों का प्रयोग खुद अपने लिए किया जाता है उन्हें हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं अपना काम स्वयं कर लूंगी, तो मैं तो पुरुषवाचक सर्वनाम हो गया, लेकिन अपना क्या होगा, अपना शब्द क्या आएगा, वो हो जाएगा निजवाचक सर्वनाम। जहां पर हम शब्द अपने लिए ही इस्तेमाल करते हैं वो हमारा क्या रहता है, हमेशा निजवाचक के लिए रहता है। अब आप बोलते हो जैसे क्या, क्या कहते हैं, मुझे मेरा काम करना खुद पसंद है, मुझे मेरा काम खुद करना पसंद है, तो यहाँ खुद शब्द क्या हो जाएगा, वो निजवाचक सर्वनाम में आएगा। तो निजवाचक में स्वयं, खुद, अपना, मेरा, ये सारे शब्द आते हैं। तो यहाँ क्या दिया है, खुद, अपना, स्वयं, अपने आप, ये शब्द होते हैं। अब उदाहरण देखिए, मैं खुद आ जाऊंगा, तो यहाँ पर खुद जो है वो क्या हो गया, निजवाचक सर्वनाम, और मैं हमारा क्या हो गया, ये हो गया आपका, ये क्या होता है, पुरुषवाचक सर्वनाम। ठीक है, समझ में आया निजवाचक क्या होता है, वे शब्द जो हम खुद अपने लिए इस्तेमाल करते हैं वो हमारे आते हैं निजवाचक। इसमें खुद है, स्वयं है, अपना है, तो इस तरीके से होता है। क्या है, सबसे पहले हमारे पास कुछ प्रश्न आए हैं। प्रश्न क्या है, इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या एक है, सर्वनाम किसे कहते हैं? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर इस्तेमाल किए जाते हैं या प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। तो इसकी परिभाषा क्या होगी, देखिए, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। आगे आते हैं, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, उनके नाम लिखिए। तो सर्वनाम के कितने भेद थे? सर्वनाम के छह भेद थे। कौन कौन से भेद थे देखिए, सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो ये छह नाम आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है ये चीज कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं और उनके नाम लिखिए। तो नाम जब एक बार आपको अगर याद हो जाएंगे तो याद रखिए ये क्या-क्या होते हैं, ये भी आपको इजीली समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वनाम का प्रयोग कहाँ किया जाता है? हम सर्वनाम का प्रयोग कहाँ करते हैं? हम करते हैं सर्वनाम का प्रयोग संज्ञा के स्थान पे। जहां पर हम संज्ञा शब्द को नहीं लिख सकते उस जगह हम सर्वनाम शब्द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम क्या बोलेंगे, राहुल ने राहुल को के दोस्त को राहुल के घर बुलाया। तो ये कितना अटपटा सेंटेंस लगा। तो अब यहाँ पर अगर हम इसको सही करेंगे तो क्या होगा, पहला हम राहुल अपनी जगह रखेंगे और बाकी बाद में जो दो राहुल इस्तेमाल किए उसकी जगह हम क्या कर देंगे, हम सर्वनाम शब्द का इस्तेमाल करेंगे। जैसे क्या होगा, राहुल ने अपने दोस्त को या अपने मित्र को अपने घर पर खाने के लिए बुलाया। तो यहाँ पर क्या हुआ, अपने दोस्त और अपने घर, तो यहाँ पर अपने अपने जो हमारा क्या हो जाएगा वो संज्ञा के स्थान पर हमने यानी राहुल के स्थान पर अपने का इस्तेमाल किया तो वो क्या हो गए, सर्वनाम शब्द हो गए। सर्वनाम को सबका नाम क्यों कहा जाता है, किस लिए कहा जाता है सर्वनाम को सबका नाम? सभी प्रकार की संज्ञाओं के लिए एक ही तरह के सर्वनाम का प्रयोग होने के कारण सर्वनाम को सबका नाम कहते हैं। यानी कि हम मम्मी हो, पापा हो, आप हो, इन सभी के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, एक ही का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, सबका नाम। जैसे आप वो देखोगे यहाँ पर मैं यानी कि पिताजी आज दफ्तर से जल्दी आऊंगा, तो यहाँ पर पिताजी के लिए हमने मैं शब्द का इस्तेमाल किया। फिर आते हैं मुझे माताजी भी आज देर हो जाएगी, मुझे हमने किसका इस्तेमाल किया, माताजी के लिए। चलने से पहले तुम यानी कि माताजी, मुझे यानी कि पिताजी बोल रहे हैं फोन करना।
मैं यानी माताजी ने कहा याद रखूंगी। तो अब आप यहाँ पर देखोगे माताजी और माताजी, यहाँ पर आप देख रहे हो ना माताजी और ये माताजी, तीन जगह माताजी माताजी है। तो आप यहाँ पर देखेंगे पिताजी के लिए भी हमने मैं इस्तेमाल किया और माताजी के लिए भी हमने मैं इस्तेमाल किया। उसी तरीके से यहाँ पिताजी के लिए मुझे इस्तेमाल किया और माताजी के लिए भी मुझे इस्तेमाल किया, ठीक है ना। आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर हमने मैं शब्द पिताजी के लिए और मैं शब्द माताजी के लिए इस्तेमाल किया। फिर आप यहाँ देखेंगे पिताजी के लिए भी मुझे इस्तेमाल किया और माताजी के लिए भी मुझे इस्तेमाल किया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हम सभी के लिए मुझे शब्द और सभी के लिए मैं शब्द का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, सबका नाम। जरूरी नहीं है कि मम्मी के लिए ही मैं इस्तेमाल करूंगी या पापा के लिए इस्तेमाल करेंगे मुझे। यहाँ पर मम्मी के लिए भी मैं इस्तेमाल होता है, पापा के लिए भी मैं इस्तेमाल होता है, मेरे लिए भी मैं होगा, मेरे दोस्त के लिए भी मैं हुआ, तो सभी लोग मैं इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सबका नाम। क्या लिखा है ऊपर दिए उदाहरण में तुमने देखा मैं तथा मुझे सर्वनाम का प्रयोग पिताजी व माताजी दोनों के लिए हुआ है, अर्थात पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए समान रूप से इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आधार पर वाक्य में सर्वनाम का रूप बदलता है? सर्वनाम का रूप किस आधार में बदलता है? कब होता है? वचन के आधार पर बदलता है। जब वचन बदलते हैं, एक वचन और बहुवचन में रूप बदल जाता है। वचन के आधार पर सर्वनाम का रूप बदलता है। कैसे बदलता है देखिए, हम एक वचन के लिए वह इस्तेमाल करते हैं और वह बहुवचन के लिए हम वे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। हम एक के लिए मैं, यानी कि मैं अपने लिए मैं इस्तेमाल करूंगी और मेरे साथ जब बहुत सारे लोग होंगे तब हम या हमारा जैसे शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहां पर आप देख रहे हैं ये क्या है, एक वचन है, और ये हमारा क्या है, ये हमारा आता है बहुवचन। तो अब आप देख रहे हैं कि यहां पर सर्वनाम का रूप एक वचन से बहुवचन में जब बदलता है तो इनमें परिवर्तन आ जाता है। नेक्स्ट आते हैं, रिक्त स्थानों में उचित सर्वनाम भरकर वाक्य पूरे कीजिए। अब हमारे पास में क्या है, कुछ वाक्य दिए गए हैं और उसके बीच से जो है शब्द गायब है, हमें उचित सर्वनाम भरने हैं। जैसे रवि डैश पुस्तक दे दो, तो क्या आएगा इसमें, रवि तुम यह पुस्तक तुम यह पुस्तक दे दो। क्या होगा, तुम यह पुस्तक दे दो। दूसरा है डैश कल डैश पुस्तक ला दूंगा, तो क्या होगा, तुम्हें कल यह पुस्तक ला दूंगा। हम्म दूसरा है माँ डैश स्कूल जा रही है, जा रहा हूं, तो क्या होगा? माँ मैं स्कूल जा रहा हूं। उसके बाद है नंबर फोर, डैश डैश, दो डैश है इस जगह, पानी की बोतल ले ली, तो इस जगह पर क्या होगा? तुमने अपनी पानी की बोतल ले ली। तो मम्मी क्या बोलती है जब तुम स्कूल जाने लगते हो, तुमने अपना टिफिन ले लिया, तुमने अपनी पानी की बोतल ले ली, तुमने अपनी सारी किताबें रख ली। तो उसी तरीके से तुमने और अपनी दोनों ही सर्वनाम शब्द हैं। फिर आते हैं पिताजी डैश खाना खा लिया, डैश भी भूख लग रही है, तो क्या होगा यहाँ पर? पिताजी आपने खाना खा लिया, आपको भी भूख लग रही है, तो क्या आपने खाना खा लिया, आपको भी तो भूख लग रही थी। फिर नेक्स्ट है डैश खा चुका हूं, डैश भी खा लो, तो क्या होगा? मैं खा चुका हूं, तुम भी खा लो। तो पिताजी ने क्या बोला? मैं खा चुका हूं, तुम भी खा लो। ठीक है, तो इस तरीके से आप सर्वनाम शब्दों को इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज आते हैं, रंगीन संज्ञा शब्दों के स्थान पर उचित सर्वनाम शब्द को चुनिए। अब यहाँ पर क्या होगा, हमारे पास में यहाँ कलर जो है कुछ शब्द दिए गए हैं, ये संज्ञा शब्द हैं और इनकी जगह हमें सही सर्वनाम शब्दों को ढूंढना है। तो क्या है, अध्यापिका ने अध्यापिका की कक्षा में बच्चों को वो बच्चों को कहानी सुनाई। अब देखिए इस कितना अटपटा लग रहा है, तो यहाँ दूसरा जो अध्यापिका की है इसकी जगह हमें क्या लगेगा, अपनी, उसकी, मेरी या हमारी। तो क्या होगा, अध्यापिका ने अपनी कक्षा में बच्चों को कहानी सुनाई, तो सही क्या होगा, अपनी कक्षा में। दूसरा है राजीव और राजीव के दोस्त ने शाम को पतंग उड़ाई। क्या था, राजीव ने और राजीव और राजीव के दोस्त ने, तो अब यहाँ पे दूसरा राजीव के की जगह हमें सर्वनाम शब्द को लिखना है। तो क्या होगा, राजीव और मेरे, तुम्हारे, अपने या उसके। तो यहां पर होगा राजीव और उसके दोस्त ने शाम को पतंग उड़ाई। तो क्या होगा, उसके दोस्त ने शाम को पतंग उड़ाई। नेक्स्ट आते हैं महेश और महेश का दोस्त बाजार गए। तो अब दूसरा जो यहां पर लिखा हुआ महेश का, तो क्या आएगा उसकी जगह, अपना, उसका, उस, उनका, उसका या हमारा। तो क्या होगा, महेश और उसका दोस्त बाजार गए, महेश और उसका दोस्त बाजार गए। नेक्स्ट है करण सो गया है लेकिन करण के मित्र पढ़ रहे हैं। तो क्या होगा, मैं, मेरा, उन्होंने या उसके। तो क्या होगा, करण सो गया है लेकिन उसके मित्र पढ़ रहे हैं। करण सो गया है लेकिन उसके मित्र पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं भावना ने भावना के लिए एक सुंदर फ्रॉक खरीदी। तो क्या होगा, अपने, अपनी, अपना या उनका। तो क्या होगा, भावना ने अपने लिए एक फ्रॉक खरीदी।
अब अगली एक्सरसाइज है, उचित सर्वनाम शब्दों से रिक्त स्थान को भरिए। अब हमारे पास कुछ फिलअप्स हैं जिनको हमें सही शब्दों के साथ भरना है। डैश दिल्ली से कब आए, मैं, वह, उन या आप। तो क्या होगा? आप दिल्ली से कब आए। फिर है तुम डैश खा रहे हो, तो क्या होगा इस जगह? क्या, कौन, कहाँ, उन्होंने। तो क्या होगा? तुम क्या खा रहे हो। डैश पुस्तक लौटा दो, तो क्या होगा? अपनी, मेरी, किसकी, तुम्हारी। तो क्या होगा? मेरी पुस्तक लौटा दो। हम्म नेक्स्ट है रवि डैश घर लौट आया, तो रवि डैश घर लौट आया, मैंने, अपने, उसका या वह। तो क्या होगा? रवि अपने घर लौट आया। अपने घर लौट आया ना, उसके घर तो लौट के नहीं जाएगा। <coughs> सॉरी। नेक्स्ट है फाइव, डैश घर कहाँ है, या वह तुम्हारा या उन्होंने। तो क्या पूछेंगे आप? तुम्हारा घर कहाँ है। क्या आएगा? तुम्हारा घर कहाँ है। अब आते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज। यहां पर क्या दिया है? सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य लिखिए। अब हमारे पास कुछ शब्द दिए गए हैं, इनसे आपको सेंटेंस बनाना है। यहाँ हम आपके लिए सेंटेंस बनाकर लेके आए हैं, लेकिन कोशिश करिए कि इन शब्दों से आप कोई सेंटेंस बनाएंगे, यानी कि इस शब्द को आपको इन यहाँ पर जो भी आप वाक्य बनाओगे उसमें इस्तेमाल करना है। तो क्या दिया है? मुझे। तो मुझे का माने पहले क्या बनाया है? मुझे एक गिलास पानी लाकर दो। तो यहाँ पर हमने लिखा, लिख लिया ना, इस्तेमाल कर लिया, मुझे एक गिलास पानी लाकर दो। फिर नेक्स्ट आते हैं स्वयं। अब स्वयं के लिए हम क्या बनाएंगे? देखिए, मैं अपना काम स्वयं करती हूँ। क्या होगा? मैं अपना काम स्वयं करती हूँ। तो यहाँ पर हमने स्वयं का इस्तेमाल कर लिया। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? तुम्हारा नाम क्या है। हम किसी से पूछते हैं ना, तुम्हारा नाम, तुम्हारा नाम क्या है, तो यहाँ हमने तुम्हारा इस्तेमाल किया। फिर उसके बाद आते हैं उनका। तो उनका के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? उनका घर अति सुंदर है, उनका घर अति सुंदर है। फिर नेक्स्ट आते हैं उन्होंने। तो उन्होंने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? उन्होंने मुझे प्रथम पुरस्कार दिया, उन्होंने मुझे प्रथम पुरस्कार दिया। तो इस तरीके से हमने कुछ सर्वनाम शब्दों से वाक्य बनाए। आप भी कोशिश करिएगा, सही मानिएगा, आप सर्वनाम शब्दों को बहुत अच्छे तरीके से समझ जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं, नीचे दी गई पंक्तियों में आए सर्वनाम शब्दों को रेखांकित कीजिए। अब हमारे सामने एक पैराग्राफ लिखा हुआ है और इसमें कुछ सर्वनाम शब्द आए हैं, तो इन्हें हमें क्या करना है? अंडरलाइन करना है। ठीक है, तो क्या दिया है? बुधना एक गरीब लकड़हारा था। तो इसमें कोई भी सर्वनाम शब्द नहीं है। आगे बढ़ते हैं, वह तो लकड़हारा है किंतु पेड़ पौधों से उसे बड़ा लगाव है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि दो सर्वनाम शब्द आए हैं। सबसे पहला हमारा आया वह आया, और दूसरा हमारा क्या आ रहा है?
उसे, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने वह और उसे के नीचे अंडरलाइन कर दिया। फिर नेक्स्ट आते हैं, उसने अपने बाग में तरह तरह के पेड़ पौधे लगा रखे हैं। अब इसमें क्या है, सर्वनाम शब्द सबसे पहले आ रहा है उसने और अपने, ये एक साथ दो शब्द आए हैं। उसने अपने बाग में तरह तरह के पेड़ पौधे लगा रखे हैं। फिर नेक्स्ट आते हैं, वह उन पौधों की खूब देखभाल किया करता था। तो यहाँ पर क्या है, वह, वह भी हमारा क्या है, सर्वनाम शब्द है। नेक्स्ट आते हैं, बुधना को पेड़ काटना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन पेट भरने के लिए उसे जंगल से लकड़ियां काट कर लाना पड़ता था। तो यहाँ पर उसे भी है। फिर उसके बाद आते हैं, वह हमेशा पेड़ों की सूखी टहनियां ही काटता था। तो यहाँ पर क्या आया, वह आया, ये देखिए वह भी आ गया। तो इस तरीके से हमने इस पैराग्राफ में फटाफट सर्वनाम शब्दों को छांट लिया। नेक्स्ट आते हैं हम, क्या दिया, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित सर्वनाम शब्दों के सही भेद पर निशान लगाइए। अब हमारे पास एक वाक्य दिया गया है, अब हमें बताना है इसके नीचे एक शब्द के नीचे अंडरलाइन है, ये सर्वनाम का कौन सा भेद है। तो सर्वनाम के छह भेद हमने पढ़े थे, याद है। पहला क्या था, निश्चितवाचक सर्वनाम, अनिश्चितवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो ये छह सर्वनाम हमने पढ़े थे, उन्हीं के हिसाब से हमें यहाँ मार्क करना है। तो क्या दिया है, बाहर कौन खड़ा है। तो कौन शब्द क्या है, ये तो क्वेश्चन के लिए पूछा जा रहा है, तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। तो कौन क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम का भेद है। नेक्स्ट है नंबर टू क्वेश्चन हमारा, इसे उठाकर अंदर रख दो। तो अब इसे है तो हम कंफर्म है कि इसी को रखना है, तो ये क्या आएगा हमारा, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, संबंधवाचक। तो ये आएगा हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट आते हैं, जो कहा है वही करो। तो अब यहाँ पर देख रहे हैं दो अलग अलग सेंटेंस है और दोनों सेंटेंस को जोड़ने का और एक दूसरे से संबंध बताने का काम कर रहे हैं। तो ये क्या होगा, पुरुषवाचक, संबंधवाचक या प्रश्नवाचक। तो ये होगा हमारा संबंधवाचक जो है सर्वनाम। नेक्स्ट आते हैं, मैं स्वयं जाऊंगी। तो स्वयं शब्द किसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं, निजवाचक सर्वनाम के लिए। तो ये तीसरा हमारा आएगा निजवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है, दरवाजे पर कोई खड़ा है। अब हमें नहीं पता कौन खड़ा है, हम डाउट में हैं, तो इस जगह हमारा क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, क्योंकि हमको यहाँ पर डाउट है कि नहीं समझ में आ रहा है। इस तरीके से हमारा ये जो सर्वनाम का टॉपिक था, यानी कि अभ्यास कार्य हमने फटाफट कर लिया।
आपको कहीं पर भी अगर और भी प्रैक्टिस करने को मिले तो उसको करते रहिएगा, तो सर्वनाम का टॉपिक आपके लिए पूरी तरह क्लियर हो जाएगा। Magnet brains आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है और ये सारे ही फ्री वीडियोस आपको देखने के लिए मिलते हैं यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट पे और हमारे ऐप पे। यहाँ पर आपको ना कोई कूपन खरीदना है, ना कोई पैकेज लेना है और ना ही किसी तरह का पेमेंट करना है। बस यहाँ आकर आपको क्लिक करना है और जो भी सब्जेक्ट का आप वीडियो देखना चाहते हैं, जितनी बार देखना चाहते हैं, आपको वो वीडियो 100% फ्री मिलेगा। डेली अपडेट्स के लिए आप हमारे social accounts Facebook, WhatsApp, Telegram और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे कि आगे नया नया आपके लिए क्या-क्या आने वाला है। तो आगे और भी टॉपिक्स हैं, जुड़े रहिएगा। Thank you for watching, bye bye.